हेलो विद्यार्थियों, आज के इस लेक्चर में मैं आप सभी को यहाँ पर कुछ long क्वेश्चन जो है सॉल्व करवाऊंगा, जो कि बोर्ड पेपर की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इन्हें आप लोग बहुत ही अच्छे से तैयार करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर है कि पी एन प्रवाह संधि डायोड को अर्ध तरंग दिष्टकारी के रूप में कैसे प्रयोग में लाया जाता है, सरल परिपथ आरेख बनाकर जो है कार्यविधि समझाइए। इसके अलावा निवेशी तथा निर्गत वोल्टताओं के तरंग रूप दिखाइए। यहाँ पर बात हुई है अर्ध तरंग दिष्टकारी डायोड की, तो इसके लिए ध्यान दीजिए। पहले यहाँ पर बात हुई है इसके परिपथ आरेख की, तो इसका परिपथ आप किस प्रकार से बनाएंगे इसके लिए ध्यान दीजिए। आप यहाँ पर इसमें जो है दो कुंडलियां प्रयोग की जाती हैं, इस प्रकार से ध्यान दीजिए। ये यहाँ पर होगी प्राथमिक कुंडली और इसके अलावा यहाँ पर प्रयोग की जाएगी इसमें द्वितीयक कुंडली। इस प्रकार से यहाँ पर जो है इसमें दो कुंडलियाँ आपकी प्रयोग की जाएंगी। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे प्रदर्शित करेंगे। इसके अलावा ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपका प्रेरकत्व लगा होगा और यहाँ पर भी आपका प्रेरकत्व जुड़ा होगा इस प्रकार से। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो है इसे आप इस प्रकार से प्रदर्शित करेंगे, ये हो जाएगा यहाँ पर। इसके अलावा यहाँ पर इसे इस प्रकार से बना दीजिए, इस प्रकार से हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपका क्रोड होगा इस प्रकार से ये हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, और यहाँ पर जो है आप प्रदर्शित करेंगे निवेशी एशी उल्टता इस प्रकार से ये हो जाएगी यहाँ पर प्राथमिक कुंडली और ये होती है दूसरी कुंडली। तो यहाँ पर द्वितीय कुंडली होती है, इसमें आपका पी एन संधि डायोड जुड़ेगा। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर अब जुड़ जाएगा पी एन संधि डायोड। तो इस प्रकार से आप बना सकते हैं, यहाँ पर ये हो जाएगा। इसके बाद इस प्रकार से ये इतना हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये बन गया है पी एन संधि डायोड। इसे आप इस प्रकार से यहाँ पर प्रदर्शित कर सकते हैं, ये हो जाएगा। तो इसमें ये हो जाएगा आपका P और ये हो जाएगा N, इस प्रकार से। इसके अलावा ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो है इसमें एक लोड प्रतिरोध होगा। इस जगह पर जो है यहाँ पर इसमें एक प्रतिरोध जोड़ा जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पर जो है इसमें प्रतिरोध जोड़ा जाएगा, जिसे हम लोग बोलते हैं लोड प्रतिरोध।
इसे यहाँ पर बोला जाएगा लोड प्रतिरोध। इसे प्रदर्शित करते हैं आर एल से। ये होता है आपका लोड प्रतिरोधी। यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं बिंदु ए, यहाँ पर मान लेते हैं बी, इस प्रकार से। यहाँ पर आप लिख सकते हैं निवेशी एसी वोल्टता, निवेशी एसी वोल्टता, इस प्रकार से। ये यहाँ पर है प्राथमिक कुंडली और ये यहाँ पर होती है द्वितीयक कुंडली। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसका परिपथ तैयार करने के लिए क्या किया जाता है। सबसे पहले यहाँ पर याद रखिएगा कि यहाँ पर इस तरह जो है, जैसे कि यहाँ पर चित्र दिया गया है, इस प्रकार से आपको परिपथ तैयार करना है। इसमें जो उच्चाई ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली होती है, जिस एसी को डीसी में बदलना होता है उससे हम लोग इस प्राथमिक कुंडली के श्रेणी क्रम में संबंधित कर देते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर जो द्वितीयक कुंडली होती है, इस द्वितीयक कुंडली में ध्यान दीजिए जो पी एन संधि डायोड होता है, इसका जो पी क्षेत्र होता है ये द्वितीयक कुंडली के ए सिरे से जोड़ा जाता है। इसके अलावा जो एन क्षेत्र होता है, ये ध्यान दीजिए यहाँ पर इस लोड प्रतिरोध के द्वारा जो यहाँ पर किससे जुड़ा है, बी से जुड़ा है। तो पी क्षेत्र को हम लोग ए सिरे से और एन क्षेत्र को जो है यहाँ पर लोड प्रतिरोध के साथ जो हम लोग बिंदु बी से जोड़ देते हैं। यहाँ पर आप मान लीजिए बिंदु एम और यहाँ पर मान लेते हैं हम लोग एन। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसका परिपथ जो है तैयार करना है। तो यही अब आपको यहाँ पर परिपथ व्यवस्था में लिखना है। तो ध्यान दीजिए, वही यहाँ पर बताया गया है परिपथ व्यवस्था में कि चित्र की भांति जो है एक परिपथ तैयार करते हैं। जिस एसी को डीसी में बदलना होता है उसे जो है उच्चाई ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली के श्रेणी क्रम में संबंधित कर देते हैं, यानी कि श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। और द्वितीय कुंडली के सिरे ए को पी क्षेत्र से तथा सिरे बी को जो है यहाँ पर एक लोड प्रतिरोध यानी कि आर एल के साथ जो है एन क्षेत्र से संबंधित करते हैं। यही आपको बताया गया है कि ए सिरे को हम लोग पी क्षेत्र से और जो बी सिरा होता है इसे हम लोग लोड प्रतिरोध आर एल के साथ जो है एन क्षेत्र से संबंधित कर देते हैं। यही आपको यहाँ पर बताया गया है कि इसका जो बी सिरा है ये ध्यान दीजिए लोड प्रतिरोध के साथ एन क्षेत्र से जुड़ा है और जो ए सिरा है ये यहाँ पर इसके पी क्षेत्र से जुड़ा है। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसके बारे में बताएंगे। इसके अलावा अगर इसकी कार्यविधि की बात करें तो ये कार्य कैसे करता है। एसी के पहले अर्धचक्र में, एसी मतलब प्रत्यावर्ती धारा के पहले अर्धचक्र में इसका जो ए सिरा होगा ये धन विभव पर होगा। एसी के पहले अर्धचक्र में ये सिरा जो है वो धन विभव पर होगा और ये वाला सिरा ऋण विभव पर होगा। तो इस समय ध्यान दीजिए इसका जो पी क्षेत्र है वो धन विभव से जुड़ा है और जो एन क्षेत्र है वो यहाँ पर ऋण विभव से जुड़ा है। तो इस स्थिति को हम लोग बोलते हैं अग्र अभिनत। जब पी क्षेत्र धन विभव पर होता है तो इसे क्या बोला जाता है, अग्र अभिनत। तो इस स्थिति में यहाँ पर धारा जो है वो एम से एन की ओर प्रवाहित होगी, यानी कि धारा जो है इस प्रकार एम से एन की ओर प्रवाहित होगी पहले अर्धचक्र में। और एसी के द्वितीय अर्धचक्र में जब यहाँ पर इसका ए सिरा जो है ये ऋण विभव पर आ जाएगा और बी सिरा जो है इसका धन विभव पर आ जाएगा। तो यहाँ पर पी क्षेत्र इस बार जो है ऋण विभव पर और एन क्षेत्र जो है वो यहाँ पर धन विभव पर आ गया। तो इस स्थिति को बोला जाता है उत्क्रम अभिनत, और उत्क्रम अभिनत में जो है धारा प्रवाहित नहीं होती है। तो इस प्रकार यहाँ पर एसी की जो है केवल आधी तरंगे ही डीसी में बदल पाती हैं, इसलिए इसे हम लोग अर्ध तरंग दिष्टकारी बोलते हैं। तो पहले अर्धचक्र में जब यहाँ पर इसका पी सिरा धन विभव पर होता है तो यहाँ पर एन सिरा जो है किस पर होता है, ऋण विभव पर। तो इस स्थिति को हम लोग अग्र अभिनत बोलते हैं और इस स्थिति में धारा जो है यहाँ पर एम से एन की ओर प्रवाहित होती है। तो यही ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपको कार्यविधि में बताया गया है कि एसी के प्रथम अर्धचक्र में, एसी मतलब प्रत्यावर्ती धारा के पहले अर्धचक्र में जब ट्रांसफार्मर की द्वितीयक कुंडली का सिरा ए जो है धन विभव पर होता है, इसका ए सिरा जो है वो धन विभव पर होता है तथा बी सिरा जो है वो ऋण विभव पर होता है। तो यहाँ पर जो है अग्र अभिनत के कारण, ध्यान दीजिए इस स्थिति को हम लोग क्या बोलते हैं, अग्र अभिनत। तो अग्र अभिनत के कारण जो है लोड प्रतिरोध में विद्युत धारा जो है वो एम से एन की ओर प्रवाहित होती है और प्रत्यावर्ती धारा के द्वितीय अर्धचक्र में जब सिरा ए जो है यहाँ पर ऋण विभव पर और बी सिरा जो है धन विभव पर होता है तो यहाँ पर उत्क्रम अभिनत के कारण जो है धारा प्रवाहित नहीं होती है, उत्क्रम अभिनत में धारा प्रवाहित नहीं होती है। इस प्रकार यहाँ पर एसी की केवल आधी तरंगे ही जो है डीसी में बदल पाती हैं, इसलिए इसे हम लोग यहाँ पर अर्ध तरंग दिष्टकारी के रूप में प्रयोग करते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, यहाँ पर बात हुई थी निवेशी तथा निर्गत वोल्टताओं के तरंग रूप दिखाइए। इसके लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर निवेशी और निर्गत वोल्टताओं की बात हुई है, तो इसके लिए ध्यान दीजिए इस प्रकार से यहाँ पर इसका ग्राफ प्रदर्शित कर दीजिए, एक इस प्रकार से आप बना दीजिए, दूसरा आप यहाँ पर प्रदर्शित कर सकते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर इस दिशा में हम लोग प्रदर्शित करते हैं समय, यानी कि ये हो जाएगा आपका टी। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब ग्राफ बनाएंगे आप निवेशी एसी वोल्टेज का, तो इस प्रकार से यहाँ पर इसका ग्राफ जो है वो बनेगा। ये होता है आपका निवेशी वोल्टेज का, यहाँ पर आप लिख सकते हैं निवेशी वोल्टेज। तो ये हो जाएगा आपका निवेशी वोल्टेज के लिए। इसके अलावा ध्यान दीजिए, निर्गत वोल्टेज की बात करें तो निर्गत वोल्टेज में आपको बताया गया कि केवल आधी तरंगे, यानी कि इसकी आधी तरंगे ही जो है यहाँ पर डीसी में बदल पाएंगी। तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो इस प्रकार से बनेगा, यानी कि इसकी जो है यहाँ पर आधी तरंगे ही जो है डीसी में बदल पाएंगी। तो ये आपका निवेशी वोल्टेज हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा निर्गत वोल्टेज।
इस प्रकार से। तो यहाँ पर ये आपको दिया गया था कि निवेशी तथा निर्गत वोल्टाओं के तरंग रूप दिखाइए, तो इस प्रकार से आपको इनके तरंग रूप जो है प्रदर्शित करना है, ये आप लोग याद रखिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, तो वही यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उभयनिष्ठ उत्सर्जक पी एन पी ट्रांजिस्टर प्रवर्धक का परिपथ आरेख बनाइए तथा कार्यविधि का संक्षिप्त विवरण दीजिए। तो यहाँ पर बात हुई है पी एन पी ट्रांजिस्टर की। ये क्या होता है, तो याद रखिएगा कि पी एन पी ट्रांजिस्टर जो होता है ये एन टाइप अर्धचालक की एक पतली परत को जो है पी टाइप अर्धचालक के दो छोटे गुटकों के बीच दबाकर बनाया जाता है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो इसके लिए आप यहाँ पर इसका फिगर ध्यान दीजिए पहले, इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे बना सकते हैं। इसमें यहाँ पर बीच में होता है आपका एन, इस प्रकार से आपको यहाँ पर जो है इसे बनाना है। एन क्षेत्र जो होगा इसका वो बहुत ही पतला होगा, इस प्रकार से ये आपका होगा एन, ये होता है पी और यहाँ पर ये होता है आपका पी, इस प्रकार से ये हो जाएगा आपका इस प्रकार से, और इसको मिला दीजिए इस प्रकार से। तो यहाँ पर ये जो दिया गया है ये होता है आपका ई, ये होता है आपका बी और इससे हम लोग बोलते हैं सी। तो यहाँ पर जो बीच का एन क्षेत्र दिया गया है इससे बोला जाता है आधार, इसे बोलते हैं आधार। बाईं ओर का जो पी क्षेत्र होता है इससे बोला जाता है उत्सर्जक, और जो ये वाला क्षेत्र होता है इससे बोला जाता है संग्राहक। इस प्रकार से यानी कि आप इसके बारे में बता सकते हैं यहाँ पर कि यह ट्रांजिस्टर जो है एन टाइप अर्धचालक की एक पतली परत को पी टाइप अर्धचालक के दो छोटे गुटकों के बीच दबाकर बनाया जाता है। इस प्रकार इसमें बीच का एन क्षेत्र जो है आधार, बाईं ओर का पी क्षेत्र उत्सर्जक और दाईं ओर का पी क्षेत्र जो है ये संग्राहक होता है। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर लिख देना है। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, आप इसमें बताएंगे कि यह ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर एन टाइप अर्धचालक की एन टाइप अर्धचालक की पतली परत को पी टाइप पी टाइप अर्धचालक पी टाइप अर्धचालक के दो छोटे गुटकों दो छोटे गुटकों के बीच दबाकर बनाया जाता है, के बीच दबाकर बनाया जाता है बनाया जाता है। इस प्रकार से आप बता सकते हैं। इसके अलावा बता सकते हैं कि इस प्रकार इस प्रकार बीच का एन क्षेत्र आधार, बीच का जो एन क्षेत्र होगा ये आधार होगा। इसके अलावा बाईं ओर का ओर का पी क्षेत्र उत्सर्जक और दाईं ओर का दाईं ओर का पी क्षेत्र संग्राहक होता है, पी क्षेत्र संग्राहक कहलाता है। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसके बारे में बता सकते हैं। अब इसके बाद अंदाजे बात हुई यहाँ पर इसके परिपथ आरेख की, यानी कि इसका परिपथ आपको तैयार करना है। तो इसके लिए ध्यान दीजिए आप इसका परिपथ किस प्रकार से बनाएंगे। यहाँ पर आपको इसका परिपथ तैयार करना है, इस प्रकार से हो जाएगा। इसका परिपथ आपको तैयार करना है तो बीच का होगा आपका एन क्षेत्र, इस प्रकार से ये हो जाएगा। तो यहाँ पर ये आपका पी क्षेत्र होगा, ये एन क्षेत्र होगा और ये पी क्षेत्र होगा, यानी कि यहाँ पर ये पी, एन और पी। पी क्षेत्र में होते हैं कोटर, यानी कि इसमें होंगे यहाँ पर कोटर। इस प्रकार से आप बना दीजिए। यहाँ पर इसके अंदर जो है इसमें कोटर उपस्थित होंगे। इधर आपका पी क्षेत्र है, इसमें भी कोटर होंगे।
इस प्रकार से ये यहाँ पर आपको पी क्षेत्र दिया गया, तो इस पी क्षेत्र में आपके यहाँ पर होंगे कोटर। और इसके अलावा ये आपको दिया गया है एन क्षेत्र, एन क्षेत्र में होते हैं चालक इलेक्ट्रॉन। इस प्रकार से यहाँ पर आप प्रदर्शित कर दीजिए चालक इलेक्ट्रॉनों को, तो इसमें यहाँ पर ये हो जाएंगे आपके चालक इलेक्ट्रॉन। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर जो हम लोग इसे बैटरी से जोड़ेंगे, इससे यहाँ पर जो है बैटरी से जोड़ा जाएगा, इस प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा, ये होगा, इससे आप मिला दीजिए, इसके अलावा ये हो जाएगा। तो एक बैटरी आपकी यहाँ पर लगेगी और दूसरी बैटरी यहाँ पर लगेगी। इस प्रकार से यहाँ पर आप बना दीजिए, यहाँ पर ये हो जाएगी दूसरी बैटरी। इससे हम लोग जो है इस प्रकार से जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर इसका परिपथ तैयार किया जाता है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर किया क्या गया है, यहाँ पर आपका होगा ई, यहाँ पर होगा आपका बी और यहाँ पर होगा आपका सी। आपको बताया गया ये होता है उत्सर्जक, ये होता है आधार और इससे हम लोग बोलते हैं संग्राहक। इस प्रकार से यहाँ पर इससे मान लीजिए आप बैटरी बी वन, इससे मान लीजिए बैटरी बी टू, ये प्लस माइनस, यहाँ पर होता है प्लस माइनस, इस प्रकार से इतना होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आपका पी क्षेत्र है और ये दिया गया है एन क्षेत्र। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए पी और एन, इसका जो पी क्षेत्र है ध्यान दीजिए ये यहाँ पर इस बैटरी के धन टर्मिनल से जुड़ा है और जो एन क्षेत्र है वो इस बैटरी के ऋण टर्मिनल से जुड़ा है। यानी कि ये यहाँ पर जो संधि है इसे हम लोग बोलेंगे उत्सर्जक आधार संधि। इसे सबसे पहले बनाया गया है यहाँ पर अग्र अभिनत। इसे यहाँ पर क्या बनाया गया, अग्र अभिनत। अग्र अभिनत का मतलब बताया गया कि पी क्षेत्र जो होगा ये धन विभव पर होगा, एन क्षेत्र जो होगा वो ऋण विभव पर होगा। तो इससे आपको बनाना है अग्र अभिनत। इसके अलावा ध्यान दीजिए ये आधार और संग्राहक संधि जो है इसमें ध्यान दीजिए इसका ये पी सिरा है, ये पी सिरा ध्यान दीजिए इधर बैटरी के ऋण ध्रुव से जुड़ा है और जो एन सिरा है ये बैटरी के धन ध्रुव से जुड़ा है। तो इससे बनाया गया है उत्क्रम अभिनत, उत्क्रम अभिनत। तो इससे हम लोग अग्र अभिनत बनाते हैं और इसको यहाँ पर बनाया जाता है उत्क्रम अभिनत। तो यहाँ पर इसकी जो उत्सर्जक आधार संधि है इसे हम लोग अग्र अभिनत बनाते हैं और अग्र अभिनत में होने के कारण इसकी जो अवक्षय परत होगी वो बहुत ही पतली होती है, जिससे वो जो है आवेश वाहकों के मार्ग में न्यूनतम प्रतिरोध आरोपित करती है। इसके अलावा जो आधार संग्राहक संधि होती है इससे हम लोग उत्क्रम अभिनत बनाते हैं, जिससे इसकी अवक्षय परत जो होती है वो अपेक्षाकृत मोटी होती है, जो आवेश वाहकों के मार्ग में जो है अधिकतम प्रतिरोध आरोपित करती है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इसकी परिपथ व्यवस्था में यही बताना है यहाँ पर कि चित्र के भांति जो है यहाँ पर हम लोग एक परिपथ तैयार करते हैं, जिसमें यहाँ पर ध्यान दीजिए उत्सर्जक आधार संधि को हम लोग बैटरी बी वन द्वारा जो है अग्र अभिनत बनाते हैं और इसके अलावा आधार संग्राहक संधि को बैटरी बी टू द्वारा जो है उत्क्रम अभिनत बनाया जाता है, जिससे ये जो है आवेश वाहकों के मार्ग में न्यूनतम प्रतिरोध आरोपित करेगी और ये जो है आवेश वाहकों के मार्ग में अधिकतम प्रतिरोध आरोपित करेगी। तो वही ध्यान दीजिए यहाँ पर इसमें बताया गया है कि चित्र की भांति जो है एक परिपथ तैयार करते हैं, जिसमें उत्सर्जक आधार संधि को यानी कि जो उत्सर्जक आधार संधि है इसे हम लोग बैटरी बी वन द्वारा अग्र अभिनत बनाते हैं, जिससे इसकी अवक्षय परत जो होती है वो अत्यंत पतली हो जाने के कारण जो है यह आवेश वाहकों के मार्ग में न्यूनतम प्रतिरोध जो है आरोपित करती है। यहाँ पर याद रखिएगा, आपको बस इसका परिपथ बनाना सीखना है। जब आप परिपथ बनाना सीख जाएंगे तो ये आपको वहाँ पर रटने की जरूरत नहीं होगी, ये आपको उसके साथ साथ जो यहाँ पर तैयार हो जाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए बैटरी बी टू द्वारा जो है आधार संग्राहक संधि को उत्क्रम अभिनत बनाते हैं, जिससे इसकी अवक्षय परत जो होती है वो अपेक्षाकृत मोटी हो जाने से यह धारा के मार्ग में जो है अधिकतम प्रतिरोध आरोपित करती है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसकी परिपथ व्यवस्था लिखनी है। आपको यहाँ पर जो है इसका परिपथ जो है बनाना सीख लेना है। जब परिपथ आप बना लेंगे तो यहाँ पर इसके बारे में जो है आपको अपनी लैंग्वेज में लिख लेना है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगर इसकी कार्यविधि की बात करें तो ये कार्य कैसे करता है। अब इसके लिए ध्यान दीजिए आप यहाँ पर, जब यहाँ पर उत्सर्जक आधार संधि को हम लोग अग्र अभिनत बना देते हैं तो अग्र अभिनत में होने के कारण इसमें के जो कोटर होते हैं वो जो है इस आधार को पार करके संग्राहक में जाने लगते हैं। ये कोटर जो होते हैं ये आधार को पार करके जो है संग्राहक में जाने लगते हैं। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे प्रदर्शित कर दीजिए। तो कोटर जो होते हैं ये आधार को पार करके संग्राहक में जाने लगते हैं, जिससे यहाँ पर लगभग दो प्रतिशत कोटर, याद रखिएगा लगभग जो है इसमें दो प्रतिशत कोटर जो है वो इन चालक इलेक्ट्रॉनों से संयोग करके जो है यहाँ पर उदासीन हो जाएंगे। इसमें जो है लगभग दो प्रतिशत कोटर जो होते हैं वो इन चालक इलेक्ट्रॉनों से संयोग करके उदासीन हो जाएंगे, ये आप लोग याद रखिएगा। और जैसे ही कोई कोटर यहाँ पर इस बिंदु सी पर पहुंच जाएगा, वैसे ही जो है यहाँ पर इस बैटरी बी टू के ऋण ध्रुव से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा और उसे उदासीन कर देगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपको बताया गया है कि इसके अग्र अभिनत में होने के कारण इसके जो कोटर होते हैं वो इस आधार को पार करके संग्राहक में जाने लगते हैं। तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं ये इन कोटरों से संयोग करके लगभग दो प्रतिशत कोटरों को उदासीन कर देते हैं। और जैसे ही कोई कोटर यहाँ पर बिंदु सी पर पहुंच जाता है, वैसे ही यहाँ पर इस बैटरी के ऋण ध्रुव से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है और उस कोटर को जो है उदासीन कर देता है। ये आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि जो कोटर होते हैं ये धनात्मक होते हैं और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो ऋणात्मक होते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जाएगा और इस कोटर को जो है उदासीन कर देगा। तो यहाँ पर जो है तो इसमें यहाँ पर संग्राहक धारा जो है आई सी प्राप्त हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आधार में जो इलेक्ट्रॉन थे ये कोटरों से संयोग करके उदासीन होते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही इस आधार में किसी इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, वैसे ही यहाँ पर इस बैटरी बी वन के ऋण ध्रुव से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है और इस कमी को पूरा कर देता है। तो यहाँ पर आधार धारा आई बी जो है वो प्राप्त हो जाती है। और जब यहाँ पर उत्सर्जक में किसी कोटर की कमी होती है तो यहाँ पर जो है संधि के समीप का एक सहसंयोजक बंध टूट जाता है और जब बंध टूट जाता है तो दोनों इलेक्ट्रॉन जो है इस बैटरी बी वन के धन ध्रुव द्वारा जो है आकर्षित कर ले जाते हैं, जिससे यहाँ पर उत्सर्जक धारा आई ई प्रवाहित होती है। ये आप लोग याद रखिएगा। आपको बताया गया है कि जब यहाँ पर हम लोग उत्सर्जक आधार संधि को अग्र अभिनत बनाते हैं तो इस स्थिति में इसके जो कोटर होते हैं वो आधार को पार करके संग्राहक में जाने लगते हैं, जिससे दो प्रतिशत कोटर जो है वो आधार के इलेक्ट्रॉनों से संयोग करके उदासीन हो जाते हैं। और जैसे ही कोई कोटर बिंदु सी पर पहुंचता है वैसे ही बैटरी बी टू के ऋण ध्रुव से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर उसे उदासीन कर देता है और यहाँ पर संग्राहक धारा आई सी प्राप्त हो जाती है। जब आधार में इलेक्ट्रॉन की कमी होती है तो बैटरी बी वन के ऋण ध्रुव से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है और इस कमी को पूरा कर देता है, जिससे आधार धारा आई बी प्रवाहित होती है। इसके अलावा जब इसमें कोटर की कमी होती है तो यहाँ पर जो है संधि के समीप का एक सहसंयोजक बंध टूट जाता है और दोनों इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पर इस बैटरी बी वन के धन ध्रुव द्वारा आकर्षित कर ले जाते हैं और यहाँ पर संग उत्सर्जक धारा आई ई जो है वो प्राप्त हो जाती है। तो वही ध्यान दीजिए आप यहाँ पर इसकी क्रियाविधि जो है किस प्रकार से लिखेंगे।
तो वही यहाँ पर आपको बताया गया है कि उत्सर्जक आधार संधि के अग्र अभिनत में होने के कारण जो है यहाँ पर उत्सर्जक के कोटर जो होते हैं ये आधार को पार करके संग्राहक में जाने लगते हैं, जिससे जो है लगभग दो प्रतिशत कोटर जो है वो आधार में चालक इलेक्ट्रॉनों से संयोग करके जो है उदासीन हो जाते हैं। जैसे ही कोई कोटर जो है बिंदु सी पर पहुंचता है वैसे ही यहाँ पर बैटरी बी टू के ऋण ध्रुव से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है और यहाँ पर उस कोटर को जो है उदासीन कर देता है, जिससे यहाँ पर संग्राहक धारा आई सी प्रवाहित होती है। ये आपको बताया गया। इसके अलावा जैसे ही आधार में किसी चालक इलेक्ट्रॉन की कमी होती है वैसे ही बैटरी बी वन के यहाँ पर ऋण ध्रुव से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है और इस कमी को जो है पूरा कर देता है तथा आधार धारा यहाँ पर कौन सी प्राप्त होती है, आई बी प्रवाहित होती है। और जैसे ही उत्सर्जक में कोटर की कमी होती है वैसे ही यहाँ पर संधि के समीप जो है एक सह संयोजक बंध टूट जाता है तथा दोनों इलेक्ट्रॉन जो है वो बैटरी बी वन के धन ध्रुव द्वारा जो है आकर्षित हो जाते हैं, जिससे उत्सर्जक धारा यहाँ पर आई ई जो है प्राप्त हो जाती है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसकी क्रियाविधि लिखनी है। इसके अलावा आप यहाँ पर चित्र के अनुसार बता सकते हैं, इसमें चित्र से ध्यान दीजिए, चित्र के अनुसार आप बता सकते हैं इसमें कि आई ई बराबर होता है आई बी प्लस आई सी। ये आप फिगर के अनुसार इसमें बता सकते हैं। इसके लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो आपको ये फिगर दिया गया था इसमें ध्यान दीजिए आई ई ये धारा ऊपर की ओर प्रवाहित हो रही है आई ई, और यहाँ पर ध्यान दीजिए इधर जा रही, बाकी ये धारा आई बी और आई सी ये दोनों आ रही हैं। इसका मतलब इन दोनों का मान आई बी प्लस आई सी इन दोनों का योग जो है इसके बराबर होगा। ये आप फिगर के अनुसार यहाँ पर बता सकते हैं। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसकी क्रियाविधि लिखनी है। बस आपको यहाँ पर परिपथ बनाना सीखना है, उसी के अनुसार आपको यहाँ पर परिपथ व्यवस्था भी लिखनी है और क्रियाविधि भी आपको उसी के अनुसार तैयार हो जाएगी। ये आप लोग याद रखिएगा।